Hi everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing good. तो नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट करने के लिए मैंने ये साड़ी चूज़ की है। सिल्क की साड़ी है, ये बानी प्रिंट में है, दोनों तरफ रेड कलर का बॉर्डर है। इससे कुछ नया डिज़ाइन बनाने की सोची है, तो देखते हैं किस तरह का डिज़ाइन बनता है और आपको पसंद आता है कि नहीं। ये साड़ी इस तरह की है कि इसमें से किसी भी तरफ से कोई फैब्रिक नहीं निकाल सकते, क्योंकि बॉर्डर जो है काफ़ी चौड़ाई में, अगर इसमें से बॉर्डर्स निकालेंगे तो बीच का फैब्रिक बहुत कम बच जाता है। तो इसी तरह से इसमें से कोई डिज़ाइन बनाना पड़ेगा। Four and half metre fabric ले लिया मैंने यहाँ पे लाइनिंग के लिए कॉटन का, और जैसे ये लाइनिंग आती है ना फोल्ड होके, वैसे ही यहाँ पे मैंने बिछा ली है, वॉश कर लिया, अच्छे से आयरन कर लिया है। और यहाँ पे लेंथ ले रही हूँ मैं फोर्टी सिक्स इंचज़। सबसे पहले मैंने एक पार्ट के लिए, मतलब या तो बैक या फ्रंट के लिए, यहाँ पे मैंने कट कर लिया फोर्टी सिक्स इंच लेंथ का कपड़ा। उसके बाद जो आगे कपड़ा है उसको इस तरह से दोबारा से फोर्टी सिक्स इंच पे मार्क किया और उसको भी कट कर लिया। अब मेरे पास दो पीसेज हैं, एक बैक के लिए एक फ्रंट के लिए। बैक और फ्रंट दोनों के लिए हमने इकट्ठे मार्किंग करनी है। यहाँ पे एक पीस मैंने रख लिया है जिसकी ओपन साइड मैंने अपनी तरफ को रखी है, और उसके ऊपर रखा मैंने दूसरा पीस, इसकी क्लोज साइड अपनी तरफ को रखी है। अब जो नीचे वाला कपड़ा है ना, वो मैंने हाफ इंच या फिर पौना इंच के आसपास ना थोड़ा बढ़ा के रखा हुआ है। नीचे वाला जो कपड़ा है वो मैंने पौना इंच बढ़ा के रखा हुआ है, और ऊपर वाला जो कपड़ा है वो क्लोज साइड मैंने अपनी तरफ को रखी है। ठीक है, अब हमने यहाँ पे करनी है मार्किंग शोल्डर्स की। जो पौना इंच हमने बढ़ाया हुआ है उसको छोड़ देना है, उससे आगे हमने शोल्डर्स की मार्किंग करनी है। शोल्डर्स हैं फोर्टीन इंचेस, फोर्टीन का हाफ होता है सेवन, तो इसमें हाफ इंच मैंने बढ़ा लिया है क्योंकि हमने collarneck बनाना है। अगर हम हाफ इंच बढ़ा के नहीं रखेंगे तो शोल्डर्स टाइट हो जाएंगे, इसलिए seven and half inch mark कर लिया। नीचे की तरफ आर्म होल जो है वो भी मैंने seven and half inch mark कर लिया। अब सामने से भी seven and half inch mark करके इस तरह से यहाँ पे लाइंस लगा लेंगे। इस लाइन का हाफ करके यहाँ से बैक आर्म होल की शेप दे देंगे। आप चाहें तो स्केल भी यूज़ कर सकते हैं इसके लिए। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे टेप रखा ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ करनी है मार्किंग कमर की, तो ये मैंने फोर्टीन एंड हाफ इंचज़ पे मार्किंग कर ली और यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन दी। कमर है थर्टी सिक्स इंचज़, थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट निकाल लेंगे जो कि होता है नाइन इंच। इसमें हाफ इंच मार्जिन के लिए ऐड कर लेंगे, तो नाइन एंड हाफ इंचज़ पे यहाँ मार्किंग कर ली। चेस्ट की भी सेम ही मार्किंग करनी होती है। फोर्थ पार्ट निकालेंगे चेस्ट का, उसमें हाफ इंच ऐड नहीं करना है बस, तो फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। इन पॉइंट्स को कर्व देते हुए मिलाएंगे तो यहाँ से फिटिंग अच्छी आएगी, मतलब टाइट नहीं होगा यहाँ से। अब नीचे की तरफ को ये देखिए जितना भी घेर रखना है इस तरह से एक स्लांट लाइन लगा देंगे यहाँ पे। ए शेप है तो यहाँ नीचे की तरफ को कॉर्नर लटकेंगे, इसलिए यहाँ पे टू इंच का ऊपर की तरफ को मार्क लगाया और इस तरह से कर्व दे दिया। इस मार्किंग के ऊपर stitching आ जाएगी। अब इसके बाद हमने मार्जिन रखना है तो वन एंड हाफ इंच या फिर टू इंच का मार्जिन रख लेंगे।
कमर से नीचे ज़्यादा मार्जिन रखने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए ये देखिए मैंने यहाँ पे मार्जिन कम कर दिया। अब इस तरफ नेक की विड्थ रखेंगे थ्री इंच और शोल्डर्स डाउन कर दिए हाफ इंच और इसकी cutting कर ली। तो ये बैक पार्ट की cutting हो गई, साथ में फ्रंट की भी हो गई है, लेकिन अब यहाँ पे हमने बैक पार्ट जो है ना उठाया। साड़ी को फोल्ड करके मैंने यहाँ पे रखा है और बंद साइड मैंने दोनों पीसेस की अपनी तरफ को रखी है। अब यहाँ नीचे की तरफ से टू इंच पे मार्किंग कर लेंगे, यहाँ पे हल्का सा कर्व देने के लिए। बस अब इसकी cutting कर लेनी है। बैक नेक की cutting भी साथ साथ ही कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने विड्थ रखी है थ्री इंच, लेंथ रखी है टू इंच, इसकी भी मैंने cutting कर ली दोनों पीसेस की। बैक वाले पीसेस उठा लेंगे। अब हमने फ्रंट वाले पीसेस की cutting करनी है, तो उसके लिए मैंने साड़ी को फोल्ड करके दोबारा से रख लिया है। उसके ऊपर रखा ये लाइनिंग वाला पीस। मैंने साड़ी की बंद साइड अपनी तरफ को रखी है। आपने अगर बॉर्डर फ्रंट में लाना है तो फिर ओपन साइड अपनी तरफ को रखिएगा। बस यहाँ पे मैंने लेंथ ले ली है फोर्टी एट इंचेस। लाइनिंग से जो मेन फैब्रिक होता है वो दो तीन इंच बढ़ा के ही रखना होता है। तो ऊपर की तरफ यहाँ पे टू इंच पे मार्किंग करके यहाँ पे कर्व दे दिया और सेम वैसे ही जैसे हमने लाइनिंग को भी दिया था। बस अब इसकी भी cutting कर ली। ये जो कपड़ा बच गया इसमें से स्लीव्स और प्लाजो निकल जाएगा। अब ये जो कपड़ा बचा इस साइड से, ये हमने फ्रंट में स्लीव्स जो बनानी है उसमें काम आ जाएगा। अब यहाँ पे ये देखिए जो लाइनिंग वाले पीसेस हैं वो तो हमारे सेंटर से कटे हुए हैं, लेकिन जो साड़ी वाला पीस है ना इसको सेंटर से कट करना पड़ेगा। तो इसके भी हमने दो पीस बना दिए इस तरह से। लाइनिंग का एक पीस इस तरह से रखा है, इसके ऊपर रख देंगे मेन फैब्रिक। अब हमने इनको पेस्ट करना है आपस में ना, दोनों कपड़ों को आपस में पेस्ट करना है, अरेंज करके रख लेंगे, उसके बाद पेस्टिंग करेंगे। लाइनिंग तो आप कैसे भी रख सकते हो, जो मेन फैब्रिक है उसकी राइट साइड ऊपर की तरफ को रखी है। इसी तरह से दूसरे वाला पार्ट भी हमने रेडी करना है। और ये हमने देखिए साइड से ना पेस्टिंग करनी है। ये ली है मैंने ग्लू गन, इसके साथ ही मैं यहाँ पे पेस्टिंग करूँगी। बहुत थोड़ा थोड़ा सा ग्लू यहाँ पे हमने लगाना है, ड्रॉप के फॉर्म में बिल्कुल भी ग्लू नहीं लगाएंगे, नहीं तो वहाँ पे हमारी नीडल जो है ना अटक जाती है, सिलाई नहीं होती है। फैब्रिक के बिल्कुल एंड में ग्लू लगानी है ताकि इसके ऊपर सिलाई ना आए और जो धागे वगैरह निकलते हैं कपड़े से वो भी ना निकलें और इंटरलॉक करने की भी ज़रूरत ना पड़े। ये देखिए इस तरह से ना बिल्कुल सिरे के ऊपर मैंने ये ग्लू लगाई और इन दोनों फैब्रिक के पीसेस को ना आपस में पेस्ट कर लिया। इसी तरह से दूसरे जो पीसेस हैं इनको भी मैं पेस्ट कर लूँगी। और ये रहा बैक वाला पार्ट, ये भी मैंने सेम लाइनिंग बिछाई, उसके ऊपर जो है मेन फैब्रिक रखा है, इसकी भी राइट साइड ऊपर की तरफ को है। अब इसकी भी मैं पेस्टिंग कर लूँगी अच्छे से। नेक लाइन पे, शोल्डर्स पे, पूरे में ये हमने इसी तरह से पेस्टिंग कर लेनी है।
कुर्ती के साइड से जो कपड़ा बचा था वो पीसेस जो है ना मैंने डबल करके रखे हैं यहाँ पे, और ये मैंने इस तरफ से cutting कर ली इसकी। ये प्रिंटर वाला जो पार्ट है ना ये मुझे चाहिए, तो फोर इंच चौड़ी ये हमने स्ट्रिप कट कर ली है। लंबाई अपनी कुर्ती जितनी ही लेनी है। अब ये जो फ्रंट पार्ट के दोनों पीसेस हैं इनको मैंने राइट साइड से फेस करते हुए यहाँ पे फोल्ड करके रख लिया है, आपस में मतलब मिला के रख लिया है। उसके ऊपर रखेंगे ये स्ट्रिप्स, दोनों स्ट्रिप यहाँ पे ऐसे ही रख लेनी है। उसके बाद ये देखिए अब हमने यहाँ पे जितना भी नेक रखना है, तो मैं यहाँ पे थ्री इंच विड्थ में नेक रख रही हूँ, क्योंकि है तो ये collarneck बट मुझे थोड़ा सा ना लूज़ में चाहिए, मैं पहनती नहीं हूँ collarneck, लेकिन फ़र्स्ट टाइम जो मैं इस तरह से बनाने की कोशिश कर रही हूँ कि पहन के देखती हूँ किस तरह का लगता है। तो यहाँ पे थोड़ी मैंने चौड़ाई ज़्यादा दी है अपने नेक को और लेंथ मैंने इसकी रखी है टू इंच। ये इस तरह से नेक आएगा, ये देखिए ऐसे करके ना यहाँ से फोल्ड होगा ये। तो वन एंड हाफ इंच के करीबन हमने यहाँ पे एक मार्क करना है और नीचे की तरफ को कट लगा लेना है हाफ इंच का। हाफ इंच का मैंने कट लगा लिया है। अब ये स्ट्रिप्स भी हमारी रेडी हो गई है। अब इनको यूज़ कैसे करना है इस कुर्ती के ऊपर, तो ये मैंने एक पार्ट ले लिया, एक हटा दिया है। इसके ऊपर ये देखिए इस तरह से ना राइट साइड से इन दोनों चीज़ों को मिला के रखते हैं और ये जो कट है यहाँ से हमने इस तरफ को सिलाई लगानी है, उसके बाद नीचे की तरफ को ये कंप्लीट कर देनी है। मशीन पे भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से ना हाफ इंच का जो कट दिया था वहाँ से हमने सिलाई लगाना स्टार्ट करना है और एक बार फिर से उसी के ऊपर सिलाई लगा लेंगे ताकि ये लॉक हो जाए अच्छे से। दोबारा सिलाई वहीं पहुंचानी है हमने और नीचे की तरफ को इस स्ट्रिप को इसी तरह से अटैच कर देना है। हाफ इंच का मार्जिन छोड़ के मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब इसको ये देखिए हमने इस तरह से टर्न करना है, लेकिन यहाँ पे ना जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कट कर लेंगे ताकि यहाँ पे अच्छे से कॉर्नर बन जाए। इसको टर्न करके अच्छे से आयरन कर लेंगे अंदर की तरफ को, ये देखिए ऐसे, और ये स्ट्रिप अंदर की तरफ चली जाएगी। ऐसे करके ना ये हमारा कॉलर बन जाएगा। अब जो अंदर की तरफ हमने स्ट्रिप छोड़ी है इसको देखिए हमने हल्का सा कर्व देते हुए ऊपर की तरफ से ना cutting कर लेनी है। ऊपर की तरफ से जो है कपड़ा पूरा रखना है, थोड़ा नीचे आके हमने ये cutting स्टार्ट की है और नीचे जो स्ट्रिप है ना उतनी ही रखनी है जितने हमें चाहिए होगी। तो ये इस तरह की शेप आएगी ऊपर की तरफ से। इसको फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। ऊपर की तरफ से चौड़ाई ज़्यादा है स्ट्रिप की और नीचे की तरफ कम है। बस इसी तरह से आपने cutting करनी है। अब ये रहा बैक वाला पार्ट। राइट साइड से मिलाते हुए फ्रंट पार्ट इस तरह से रखने हैं। अब शोल्डर लाइन से इनको स्टिच कर देंगे।
जो साड़ी बच गई थी उसमें से मैंने फैब्रिक निकाल लिया है स्लीव्स के लिए। देखिए कैसे निकाला है ये, ऐसे फोल्ड करके इस तरह से टेन इंच चौड़ाई में मैंने यहाँ से फैब्रिक निकाल लिया है। जो कपड़ा बच गया इससे अब बनाना है हमने प्लाजो। स्लीव्स के लिए यहाँ पे मैंने फोर फोल्ड में फैब्रिक बिछा लिया है। थ्री इंच पे मार्किंग कर ली आर्म होल की शेप देने के लिए। आर्म होल की शेप देने के लिए बहुत ही सिंपल सा मेथड है जो कि मैं हमेशा यूज़ करती हूँ। तो वेस्ट का फोर्थ पार्ट निकाल लेंगे, उसमें से हाफ इंच कम करके यहाँ पे मार्क कर लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है और बहुत ही परफेक्ट है। स्लीव्स की बॉटम के लिए अभी मैं कोई मार्किंग नहीं कर रही हूँ, बस एक्स्ट्रा फैब्रिक रख के यहाँ पे मैंने पॉइंट्स लगा लिए हैं। बस अंदाजन ही मैं यहाँ पे मिला रही हूँ इनको, क्योंकि जब हम स्लीव्स जो है ना रेडी कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे मैं मार्किंग करूँगी जितनी भी बॉटम है हमारी। अब यहाँ पे आर्म होल की शेप दे दी इस तरह से। इतनी cutting करने के बाद अब यहाँ पे फ्रंट आर्म होल की शेप भी दे देंगे साथ के साथ ही। तो पौने इंच के आसपास ये शेप दे दी मैंने इस तरह से और इसकी भी cutting कर लेंगे। स्लीव्स की टोटल लेंथ है सिक्सटीन इंचेस। यहाँ पे मैं फोर्टीन इंचेस के आसपास मार्किंग कर लूँगी। उसके बाद का जो फैब्रिक बचता है ना उससे हम कफ बना लेंगे, मतलब एक्स्ट्रा हमने यहाँ पे अटैच नहीं करने कफ, इसी को फोल्ड करके हम इसका कफ रेडी कर लेंगे। यहाँ पे मैंने कट लगा लिया जहाँ पे फोल्ड आएगा, ये ऐसे करके यहाँ पे फोल्ड आ जाएगा। ये कुर्ती को ना मैंने नेक की तरफ से इस तरह से फोल्ड करके रखा है। अब हमने यहाँ मेज़रमेंट लेनी है नेक की, तो ये जहाँ तक हमने कट दिया ना, जहाँ तक सिलाई आई है वहाँ तक हम इसकी मार्किंग कर लेंगे कितनी है। तो ये एट इंच आ रहा है, तो एट इंच का यहाँ पे जो है कॉलर हमने रेडी करना है। इसके लिए जो मैंने पेस्टिंग पेपर लिया है इसकी लेंथ है एट एंड हाफ इंच और विड्थ है इसकी थ्री इंच। अब देखिए हमने किस तरह से इसकी मार्किंग करनी है। सबसे पहले हम यहाँ पे एट इंच पे मार्क कर लेंगे दोनों तरफ से। अब इन दोनों पॉइंट्स को एक स्ट्रेट लाइन लगा के मिला लेना है। अब कॉलर की ऊपर वाली जो साइड है ना वहाँ पे हमने हाफ इंच बढ़ाना है, तो हाफ इंच ऑलरेडी ये बढ़ा हुआ है क्योंकि पेस्टिंग पेपर ही मेरे पास एट एंड हाफ इंच है। अब नीचे से एट इंच से ऊपर की तरफ एट एंड हाफ इंचज़ पे इस तरह से मिला देंगे स्लांट लाइन लगा के। कॉलर के नीचे की तरफ से हाफ इंच लेंगे इस तरह से, यहाँ पे एक कर्व देना है हमने इस तरह से। cutting करने के बाद अब कपड़े के साथ ही इसे पेस्ट कर लेंगे, उसी के बराबर एक कपड़ा और कट कर लेंगे। ये दो पीसेस मैंने कट कर लिए हैं और ये मैंने पेस्टिंग भी कर ली है। अब जहाँ पे ये हल्का सा कर्व दिया हुआ है ना हमने, इस तरफ से इसे फोल्ड कर लेना है। ऐसे फोल्ड करके या तो पेस्टिंग कर लें या फिर सिलाई लगा लें। तो मैं यहाँ पे ग्लू से पेस्टिंग कर रही हूँ।
जो दूसरा पीस कट किया हुआ है उसके साथ इसको राइट साइड से मिला के रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। और नीचे की तरफ को जो राउंड शेप है ना वहाँ पे हाफ इंच हमने बढ़ा के रखना है फैब्रिक को। पेस्टिंग पेपर के बाहर बाहर हमने ये सिलाई लगानी है। तीन तरफ ये सिलाई लगा देंगे, जिस तरफ से फोल्ड किया है उसको छोड़ देना है। अब ये सिलाई हमने लगा ली है, यहाँ पे इसको टर्न किया अच्छे से और आयरन कर लेंगे। अब यहाँ पे एक तरफ को ना हाफ इंच जो कपड़ा अपने आप ही बढ़ जाएगा क्योंकि दूसरी तरफ हमने फोल्ड लगा दिया है। ये कुर्ती की राइट साइड ऊपर की तरफ को रखी और जहाँ पे ये कट है ना, जहाँ तक हमने ये पहले सिलाई लगाई हुई है डेढ़ इंच की, उससे आगे हमने ये कॉलर स्टिच करना है। तो हाफ इंच जो नीचे की तरफ को बढ़ा हुआ है उसको रखना है नीचे इस तरह से, और फोल्ड वाली जो साइड है ना वो ऊपर की तरफ को आ जाएगी अपने आप ही। बस यहाँ पे stitching जो है लॉक कर देनी है, उसके बाद एंड तक ये सिलाई इसी तरह से लगा देनी है। पूरे नेक पे इसी तरह से राउंड शेप में कॉलर को स्टिच कर देंगे और जहाँ पे कॉलर ख़त्म हुआ है वहाँ पे दोबारा से सिलाई जो है अच्छे से लॉक कर देंगे। एक तरफ से कॉलर स्टिच हो गया, अब दूसरी तरफ ना ये जो फोल्ड हमने लगाया हुआ है वो है, तो इसके ऊपर अब हमने सिलाई लगानी है जो कि बहुत फिनिशिंग से लगे तभी अच्छी लगेगी। अब यहाँ से ये सिलाई लगाना हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे फिर से लॉक कर लिया और फिर एंड तक ये सिलाई ले जाएंगे इसी तरह से। आप चाहें तो पूरे कॉलर में भी घुमा सकते हैं इसी सिलाई को। कुर्ती के आर्म होल में हमने फ्रंट शेप नहीं दी थी, तो फ्रंट आर्म होल की शेप देने के लिए मैंने दोनों शोल्डर्स को इस तरह से मिला के रखा है और पौने इंच के आसपास यहाँ पे फ्रंट में शेप दे दी। यहाँ पर स्लीव्स के लिए मैं स्ट्रिप रेडी कर रही हूँ। टू इंच चौड़ाई में ये मैंने पीस लिया है। लंबाई उतनी लेनी है जितनी आपने फोल्ड लगानी है अपनी स्लीव्स में। तो ये दो जो है ना, दो पीस मैं इस तरह के रेडी करूँगी।
स्लीव्स की बॉटम से सेवन इंच ऊपर की तरफ मैं ये मार्किंग कर रही हूँ। यहाँ पे हमने ये स्ट्रिप जो है स्टिच करनी है, तो इसको फोल्ड लगा के अच्छे से यहाँ पे मैं इसको स्टिच कर दूँगी। चारों तरफ से इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए। फैब्रिक की रॉन्ग साइड में इसको स्टिच करना है। जब हम इसको टर्न करेंगे ना तो ये राइट साइड में आ जाएगी। ये जो बॉर्डर है इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे और ये स्ट्रिप जो है इसके अंदर रख के सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर इस तरह से। कुर्ती को बैक और फ्रंट साइड से मैंने शोल्डर लाइन से आपस में स्टिच कर लिया है। यहाँ पे ये देखिए ओवरलैप हो जाएगी कुर्ती। अंदर की तरफ को मैंने स्ट्रिप जो है पेस्ट कर दी है अच्छे से। अगर पेस्ट नहीं भी करेंगे तो भी कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हमने बटन स्टिच करने हैं तो ये स्टिच हो जाएगी अपने आप ही। तो ये ऊपर वाली जो लाइन है ना, यहाँ पे मैंने पाइपिंग बाहर की तरफ को निकाली है जो कि बहुत ही अच्छी लग रही है। इसमें पाइपिंग वगैरह कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं की है। जो इसके अंदर ये मैंने कपड़ा लगाया है इसी को बाहर की तरफ को निकाल के अच्छे से आयरन कर दिया है। ये मैंने वाइंड किए हैं फैब्रिक के बटन, तो इनको इस तरह से यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। या तो हम इस तरह से रख सकते हैं, यहाँ पे इनको लगा सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पे पेयर्स में भी लगा सकते हैं। तो मैं इस तरह से लगाऊंगी, ये मुझे ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अब नीचे की तरफ जो है ना 18 इंचज़ के आसपास ओपन छोड़ेंगे कुर्ती, और ये स्लीव्स भी मैंने रेडी कर ली हैं। यहाँ पे इस तरह से बटन्स लगा लेंगे। एक स्लीव मैंने रेडी कर ली है, अब दूसरी मैं आपको यहाँ पे स्टिच करके दिखा देती हूँ। ये बॉर्डर जो है ना उसके ऊपर मैं सिलाई लगा रही हूँ, और ये जो हमने स्ट्रिप ऐड की थी इसको अंदर की तरफ को ऐसे फोल्ड कर देना है। ये बटन्स भी मैंने कुर्ती में ऐड कर दिए हैं। नीचे की तरफ कुर्ती जो है 18 इंचेस ओपन रखी है। यहाँ पे नेक की जो लेंथ है वो 7 इंचेस है। जितनी मैं नॉर्मल नेक रखती हूँ उतनी ही यहाँ पे मैंने लेंथ रखी है। ये यहाँ से मेज़रमेंट लेंगे तो ये देखिए 7 इंचेस आ रही हैं। तो इतना ही नेक रखना है जितना आप नॉर्मली रखते हो। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे ये बीच में से ओपन है, तो जहाँ हमने ये बटन स्टिच करने हैं ना अच्छे से स्टिच करने हैं, अच्छे से यहाँ पे स्टिचेस पक्के करके लगाने हैं ताकि ये टूटे ना, ओपन ना हो। स्लीव्स रेडी हो गई हैं। अब कुर्ती के साथ इन्हें स्टिच करना है, तो फ्रंट साइड से दोनों स्लीव्स को इस तरह से रख के देख लेना है। जो फ्रंट साइड है वो फ्रंट साइड में ही आनी चाहिए, तो इस तरह से रख के देख लेंगे। अब यहाँ पे ऐसे इसको स्टिच कर देना है। स्लीव्स भी स्टिच हो गई हैं। नीचे की तरफ जो लाइनिंग है उसको भी फोल्ड लगा दिया है। ऊपर की तरफ ये देखिए यहाँ से नीचे तक साइड की सिलाइयाँ भी लग गई हैं।
स्लीव्स में अभी हमने फिटिंग नहीं दी है, मतलब स्लीव्स की सिलाई नहीं लगाई है क्योंकि बॉटम से अभी हमें मार्किंग करनी है। तो ऐसे रखेंगे इसे बराबर से स्लीव्स को और यहाँ पे जितनी भी आपकी बॉटम है स्लीव्स की उतनी ले लेंगे। मैं फाइव एंड हाफ इंचज़ रख रही हूँ और ये स्केल लेके जहाँ पे ये हमने सिलाई छोड़ी है ना उससे आगे इस तरह से मिला देंगे। बस यहाँ पे भी ये सिलाई लगा लेनी है। तो आर्म्स की हमने फिटिंग नहीं दी थी, वो भी हमने दे दी है। ये कॉलर बन गया है, कुर्ती हमारी रेडी है। जिस तरह से ये डिज़ाइन मैंने सोचा था सेम वैसा ही बना है। इसके बाद जो कपड़ा बच गया उससे बनाया है मैंने प्लाजो। तो प्लाजो मैंने विड्थ वाइज बनाया है। एक साइड का बॉर्डर नीचे की तरफ को आ गया और ऊपर वाला जो बॉर्डर है वो इलास्टिक के अंदर चला गया है। अगर आप सेम साड़ी से प्लाजो नहीं बनाना चाहते तो इस फैब्रिक से स्कार्फ बना लें और प्लाजो प्लेन ले लें। इस तरह के जो चौड़े बॉर्डर में साड़ीज़ होती है ना, इसमें काफ़ी कन्फ्यूज़न हो जाते हैं कि किस तरह की डिज़ाइनिंग करें। तो आपका थोड़ा बहुत कन्फ्यूज़न तो दूर हुआ होगा, है ना। अगर हुआ है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बॉर्डर्स वाली साड़ी देख के ना हमारे माइंड में हमेशा वही चीज़ आती है कि पल्ले पे बॉर्डर्स हो गया, नेक पे बॉर्डर हो गया, स्लीव्स के ऊपर हो गया, तो वही डिज़ाइन एक हमारे माइंड में आता है। लेकिन इस तरह का डिज़ाइन जो है थोड़ा हट के है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया है, ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.